वाई गुरुची का खालसा वाई गुरुची की फते जूरिया गुर्मुखी बाने दा एक एहम हिस्सा है जो कि गुर्मुख प्यारी प्रातन समेतों खास करके संगत विज गुर्द्वारे विज अधे पाठ करन लगे पैन दे रहे हन एह चिटे रंग दा गाल विज पॉणवाला परना जया हुनदा है जिस दे पैनन करके गुर्षिखान दा बाना संपूरन लगदा है तक्रीबन हर सिख जथे बंदिनल संबंदद पुराणे गोर्सिखान या तस्वीरां देख के पता लगदा है कि पुराणे गोर्सिख जुरूर्ण हजूरिया संगत विच पौंदे हुं देशन कि रतन करन समय आते पाठ करन समय ता लाजमी तोरते ही हजूरिया सजोना चाईदा है हजूरिया क्यों पहने जन्दा है? हजूरिया पहनन दे बहुत पाइदे हन आते एह गोर्मखी बाने दा एक अनिखणवा अंग है जिनक गुर्सिक्खां दे बाणा सजया होवे पर गाल विट चिट्टा हजूरिया ना होवे ता बाणा अधूराजया लगदा है इहो ही कारण है कि प्रातन गुर्सिक जदो संगत विच विचर दे हुंदे सन जा दिवान लौन दे हुंदे सन ता ओना दे गला विच हजूरिय जुरूर हुंदे सन आज भी दरबार साहिब अते होर इतिहासिक गुर्द्वारा साहिबान दे ग्रंथी जा कीर्तनिये जुरूर चिट्टा हजूरिय सजा के ही एसे मामा करदे हन पेश हन हजूरिय दी महत्ता वारे कोई जुरूरी नुप्ते है घुरू साहिब जी शाहिए शेहंज省 हन राजन के राजा अते महा राजन के महाराजा हन उन्टा दरबार भी अत उच्चे घ्रू के सिख गुरू जी दिपड़ जा हन अती ओन्ना दे दरदे पिखारी अते स्वली हन गालविच पाया होया हजूरिया पीख भी निशानी है प्राणे समेधी रीतसी के मंगण वाले गालविच पलला पाके अते इस्तनिया आपनी चुन्नी दा पलू बणाके बेंती कर दिया हुं दियां सन इसे तरह ही गुर्सिक जदो गुरु साहिब जी दे दरबार विज गुरु जी दे सान्मुख जान दे हन ता हजूरिया तार्ण कर दे हन एह दसन लई कि ओहो गुरू दे दर्दे स्वालियते पीखक हन हजूरिया निमर्ता दी निशानी है गुरू के दर्दा पीखक गुरू जी दे सनमुख चोक जान्दा है जदो गुरू जी अगे अरदास बेंती करनी हुंदी है तो हाथ जोड के दोहा हथां विच हजूरिया फड के महाराज़के बेंती करनी चाहिए है एह सही है कि बारले पे एक नालों दिल दी पावना ज्यादा जुरूरी है पर एवी साच है कि जिद्दा दी पावना साड़े अंदर हुंदी है और साड़े चेरे अते बारली हरकतां दे रूप विच परगट हुंदी है जेकर दिल विच खुशी होवे तां चेरे ते वी खुशी आ जन्दी है अते दिल दी उदासी चेरे ते परगट हो जन्दी है इसे तरह ही दिल दी निमरता अते गरीबी साधियां हरकतां जिमें की चुकन नाल, गल विच पल्ला पौन नाल, हथा विच पल्ला फड़के बेंती करन नाल परगट हुंदी है जो दो संगत विच गुर्सिक हजूरिया से जाके जानदा है ता एह एक निशानी वांग हुंदा है कि एह गुर्सिक सेवा लई त्यार बर त्यार है किर्तन करन वाले गुर्मुखा नू जुरूर हजूरिया से जाके संगत विच जाना चाईदा है जिनना किर्टनियां दे हजूरिय नहीं सजे हुंदे ओना नू किर्टन करन तो पहला मांग के हजूरिय सजोने पेंदे हान ओधो किनना अजीव लगदा है जदो प्राणे किर्टनी है जो कई सालना तो समागमा विच किर्टन दी सेवा कर दे हान कीर्टन मंडल विच बिना हजूरियतों ही तुरे ओंदे दस्दे हन। जिन्ना गुर्मुखाने कीर्टन दी सेवा करनी हुंदी है ओन्ना वास्ते जुरूरी है कि ओन्ना ने सिरी साहब बाहर दी सजाई होवे अति स्वैद रंग दा हजूरिया गाल विच पाया होवे सो किन्ना चंगा होवे जेकर सब कीर्टनिय गुर्शिक करो ही हजूरिय से जाके ओन। पाठ करन दे दौरान हाथ सुच्चे रखी दे हन। पाठ जेकर मुँ ते जां पैरा ते जां श्रीर दे किसे होर हिससे ते खाज होवे तैं उस वेले गुरू माराज जां गुटका साहब दी सेवा विच हाथ सुच्चे रखने चाही दे हन। इस करके खाज करन लगया हजूरिय दी वर्तो करनी चाहिए दी है तांकि हाथ सुच्चे रहनू पैरा नू हाथ लाके गुरु जी दे सुरूप नू जा गुटका साव नू ओही हाथ लोना बेद भी है पर जेकर खाज करन वास्ते हजूरिय दी वर्तो किती जावे तां हाथ भी सुच्चे रहन्दे हन सो हजूरिय दी पाठ करन वेले बहुत लोड़ पिंदी है आप जीनू सुनके हैरानी होवेगी कि हजूरिय शश्तर दा काम भी दे जन्दा है हजूरिय विच पत्थर वर्गी पारी चीज बन के इसनू शश्तर बंग वर्तिया जा सक्दा है जेकर मोटा कड़ा होवे ता बहुत असानी नाल कड़े विच हजूरिय प्रोके इसना शश्तर बन सक्दा है पारत दे शेरा विच आम ही सिगर्ट पीन वाले जो तुँआ छट दे हन उस तो बचनली नाकनू हजूरिय नाल टक्या जा सक्दा है इस तरह करन नाल तुआ अंदर नहीं जन्दा सिख बीबियां जो गुर्मखी बाणा तारन कर दिया हन उन्ना वास्ते हजूरिय शर्मो हया दा बस्तर भी है क्योंकि ए उन्ना नू पली पांत टाक्के रखदा है सो जो गुर्सिक बीबियां गुर्म की बाने दिया ताहर नी हुन दिया हन उनना लई हजूरिया एक लाजमी बस्तर है हजूरिये दा रंग अते लंबाई रवायती तौरते हजूरिया हमेशा चिट्टा ही गुर्सिक वर्थ दे आ रहे हन हुन कोजी ही समय तो नीले अते केसरी हजूरिये भी देखन वेचा रहे हन पर असी नवी रवायत शुरू करंदे हक विच नहीं हा पुरातन रवायत अनुसार हजूरिया चिट्टा ही परवान है हजूरिये दी लंबाई पैरन वाले ते निर्पर कर दी है आम तौरते गाल विच पाया होया हजूरिया तकरीबन तो नीतों थल्ले स्रीर दे आद तक हुन्दा है गुरू साहिब जी किर्पाकर्ण कटो कट संगत विच विचर देया अते गुरुद्वरा साहिब जान लगया सब गुर्सिक प्रातन मर्यादा अनुसार हजूरिया सजा के जाया करन जी वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते